हेलो एवरीवन, नमस्कार। हाजिर हूं magnet brains competition के एक और सेशन में, जहां पर आज लेकर आया हूं Current Affairs का डेली डोज 17th of September 2022। दोस्तों, इसमें आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि Current Affairs का डेली डोज जो मिल रहा है आपको मिल रहा है मैग्नेट ब्रेन्स के सौजन्य से। और मैग्नेट ब्रेन्स जो कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो फ्री एजुकेशन और क्वालिटी एजुकेशन देने में विश्वास रखता है। और अगर आप भी क्वालिटी एजुकेशन में बिलीव करते हैं तो जी हां, एक ही डेस्टिनेशन है आपके लिए, मैग्नेट ब्रेन्स। तो magnet brains competition के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और जितना हो सके लाइक कीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज का Current Affairs का डेली डोज। तारीख है September का 17, मतलब कि 17 सितंबर। चलिए, तो authorising nuclear strikes as forum of defence या एज फॉर्म ऑफ डिफेंस, मतलब ये कि रक्षा के रूप में परमाणु हमलों को अधिकृत करेगा, है ना। अब भैया कौन अधिकृत करेगा, तो शक्ल आपको दिख गई है, भाई साहब का हेयर स्टाइल भी आपको पता ही है, है ना, पूरी दुनिया में फेमस है, है ना। इनकी खबरों पर आते हैं इससे पहले मैं बता दूं कि ये हैं दुनिया भर के लाडले और चहेते शहंशाह, जिनका नाम है किम जोंग उन। तानाशाह भी कहे जाते हैं, डिक्टेटर भी कहे जाते हैं। और कहा जाता है कि इनके देश में ऐसा ही हेयर कट सबके लिए कंपलसरी है, मतलब ये कि हर लड़के को, हर पुरुष को ऐसा ही हेयर कट करना होगा, अगर वो नहीं करेगा तो उसके लिए सजा दी जाएगी। अच्छा, उसके बाद फिर बात करें तो अब जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं वो ये है कि भैया इन्होंने खुद ही स्वयंभू होकर एक कानून पास कर लिया देश में। और वो कानून क्या है? North Korea pass the law recording regarding nuclear strikes, मतलब परमाणु हमले को लेकर एक कानून पास कर लिया। अब वो कानून क्या पास किया भैया, तो उत्तर कोरिया ने एक ऐसे कानून को मंजूरी दी है जो उसे पहले से परमाणु हमला करने का अधिकार देता है। मतलब ये कि कोई अगर उत्तर कोरिया से उलझेगा, युद्ध करेगा, तो उत्तर कोरिया पहले ही परमाणु हमला कर देगा। बात मतलब सीधा सीधा कानून क्या पास हुआ है, ये दुनिया को धमकी दी है कि don't mess with us, हमसे मत उलझो, क्योंकि सबसे पहले हम छोटा मोटा मिसाइल नहीं चलाएंगे, डायरेक्ट परमाणु हमला करेंगे, डायरेक्ट जो है न्यूक्लियर अटैक करेंगे। ऐसा कानून जो है वो उत्तर कोरिया ने पास किया है, नॉर्थ कोरिया ने पास किया है, ठीक है। With the recently passed law, North Korea's status as a nuclear weapon state has become irreversible. मतलब ये कि हाल ही में पारित कानून के साथ उत्तर कोरिया की परमाणु हथियार राज्य की स्थिति अपरिवर्तनीय हो गई है। मतलब ये कि भैया ये अब जो है वो परिवर्तित नहीं होगी, ये जैसे थे बिल्कुल वैसे ही रहेंगे और दुनिया के लिए झंझट या दुनिया के लिए सरदर्द हमेशा की तरह बने रहेंगे।
North Korea this year tested a record number of weapons including a intercontinental ballistic missile. मतलब ये कि रिकॉर्ड को, रिकॉर्ड कोरिया बोल रहा हूं, रिकॉर्ड कोरिया नहीं है ये, नॉर्थ कोरिया भाई साहब जो है ये देश, इसने इस साल रिकॉर्ड जो है वो मिसाइल्स का परीक्षण किया, हथियारों का परीक्षण किया, और साथ में इसमें इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल भी शामिल है। इंटरकॉन्टिनेंटल मतलब ये कि भैया यहां जो है अगर ये साउथ अमेरिका से यहां नॉर्थ कोरिया जो है ये मिसाइल, मतलब एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप तक जाने वाली मिसाइल को इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल बोला जाता है। दूसरी बात ये कि बैलिस्टिक मिसाइल बोले तो हवा में ही रास्ता बदलने वाली मिसाइल्स, तो ऐसी मिसाइल्स का परीक्षण जो है नॉर्थ कोरिया ने किया है, आप याद रखें। अब दुनिया की चिंता के विषय जो है बने रहेंगे कौन? नॉर्थ कोरिया। हालांकि इनकी चिंता दुनिया नहीं करेगी, इनकी वजह से दुनिया को चिंता होगी। चलिए अब बात करते हैं supreme leader of North Korea, जिनकी, जिनका चेहरा मैंने आपको बताया था, सबसे पहले वो थे किम जोंग उन, जिनके हेयर स्टाइल की बात हुई थी। बाकी प्रेसिडेंट ऑफ साउथ कोरिया जो है यहां पर वो है युंग सुक योल। कौन है? युंग सुक योल जो है ये जो है बेसिकली दक्षिण कोरिया के प्रेसिडेंट है, आप याद रखिएगा दक्षिण कोरिया के प्रेसिडेंट है। और उत्तर कोरिया के सर्वोच्च नेता जो है वो कौन है? किम जोंग उन। और ये दोनों जो देश हैं नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया जो है ये एक दूसरे से उतना ही प्यार करते हैं जितना कि भारत और पाकिस्तान, जितना कि इजराइल और फिलिस्तीन, जितना कि रशिया और अमेरिका। जैसा इन देशों में प्यार है वैसे ही नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया भी एक दूसरे के धुर विरोधी हैं, आप याद रखेंगे। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो है वो हमारी न्यूज की तरफ। अगली जो न्यूज है वो क्या है? हाँ, हाँ। Piyush Goyal, Piyush Goyal launches Setu programme. Piyush Goyal भाई साहब ने सेतु प्रोग्राम लॉन्च किया है, इस पे बात कर लेते हैं। To connect entrepreneurs in India, मतलब भारत में जो है एंटरप्रेन्योर्स, मतलब नए बिजनेस शुरू करने वाले जो लोग हैं, जो खुद से जो है नए आइडियाज के साथ बिजनेस करना चाहते हैं, तो इंडिया को एंटरप्रेन्योर्स से जोड़ने के लिए विद यूएस बेस्ड इन्वेस्टर्स, मतलब ये कि भारत के होंगे एंटरप्रेन्योर्स और यूएस के होंगे इन्वेस्टर्स, है ना। अमेरिका में कोई बैठा है पैसे वाला, वो पैसा लगाएगा और भारत के लोग बिजनेस करेंगे अपने आइडियाज पर। ऐसा कुछ सेतु बनाने का प्रोग्राम जो है पीयूष गोयल भाई साहब ने शुरू करवाया। The Commerce and Industry Minister Piyush Goyal has created a program called Setu, और सेतु का फुल फॉर्म मित्रों है वो है supporting entrepreneurs in transformation and upskilling. Supporting entrepreneurs in Transformation and upskilling, ध्यान रखिए, transformation and upskilling, supporting entrepreneurs, transformation and upskilling, ये जो है सेतु का फुल फॉर्म हो गया जो आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। चलिए अब आगे बात करते हैं। With Setu mentors in the US who are eager to support entrepreneurship can connect with Indian firms that are just getting off the ground. सेतु के साथ या सेतु की मदद से अमेरिका में मेंटर जो कि उद्यमिता का समर्थन करने के लिए उत्सुक है, मतलब यह कि अमेरिका में वो लोग जो भारत के छोटे उद्योगपतियों या एंटरप्रेन्योर्स की मदद करने के लिए उत्सुक हैं, वे भारतीय फर्मों से जुड़ सकते हैं जो अभी शुरू हो रही है सेतु योजना, है ना। This initiative was introduced during a discussion centered on particular concerns with Indian startup ecosystem. इस पहल को भारत के स्टार्टअप इकोसिस्टम के साथ विशेष चिंताओं पर केंद्रित चर्चा के दौरान पेश किया गया था, जो अब शुरू हो चुका है। सेतु, अच्छा, सेतु की चर्चा के दौरान हमने देखा भैया कि यहां पर पीयूष गोयल साहब बहुत जो है वो इंटरेस्टेड रहे और सेतु का जो बेसिकली इन्होंने शुरुआत करवाई। तो पीयूष गोयल कौन है? हमारे कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर हैं, आपको याद रखना चाहिए। अमेरिका के जो है एंटरप्रेन्योर्स हमारे साथ जो है वो आएंगे, सॉरी अमेरिका के जो है इन्वेस्टर्स मेंटर्स हमारे साथ जुड़ेंगे जो भारत के उद्योगपतियों की या भारत के जो एंटरप्रेन्योर्स हैं उनकी मदद करेंगे। तो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं जो बाइडेन, आप सब जानते हैं। कैपिटल ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स आप जानते हैं वॉशिंगटन डीसी। ओके, चलिए, विश्व चिकित्सा दिवस 2022 है ना, मतलब ये कि वर्ल्ड फर्स्ट एड डे, प्राथमिक चिकित्सा दिवस बोलना चाहिए मुझे, वर्ल्ड फर्स्ट एड डे बोलना चाहिए। तो भैया आपसे पूछा जाएगा कि फर्स्ट एड डे जो है वो कब मनाया जाता है, तो आप बताएंगे भैया टेंथ ऑफ सितंबर को मनाया जाता है। आप याद रखिए world first aid day tenth of September, 10 सितंबर। तो 10 सितंबर को जो वर्ल्ड फर्स्ट एड डे मनाया जाता है, celebrated every year on the second Saturday of September. मतलब ये कि आप बोलेंगे कि हमेशा ये 10 सितंबर को नहीं आएगा, ये इस साल 2022 में 10 सितंबर को मनाया गया, बाकी ये सितंबर के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? सितंबर के दूसरे शनिवार को, सितंबर के सेकंड जो है वो सैटरडे को ये मनाया जाता है, दूसरे शनिवार को ये मनाया जाता है। आप याद रखेंगे वर्ल्ड फर्स्ट एड डे मतलब ये कि व्यक्ति अगर घायल हो जाता है तो या कोई परेशानी में होता है, हेल्थ रिलेटेड कोई इशू होता है, तो सबसे पहले डॉक्टर से डॉक्टर के पास पहुंचने से पहले क्या करें, वो जो विधियां हैं वो कहलाती हैं फर्स्ट एड, मतलब कि प्राथमिक सहायता। तो भैया ये प्राथमिक सहायता, प्राथमिक चिकित्सा, प्राथमिक उपचार दिवस इस साल 10 सितंबर को मनाया गया, जबकि हर बार कब मनाया जाता है? सितंबर के दूसरे शनिवार को, है ना। सितंबर को शनिवार को सहायता, प्राथमिक सहायता, आप याद रखेंगे सितंबर के दूसरे शनिवार को सहायता, प्राथमिक सहायता। Okay, the day is recognised world wide to promote the significance of first aid. मतलब ये कि फर्स्ट एड का बहुत महत्व है, हर एक आम आदमी को आपने देखा होगा जानकारी होती है या होनी चाहिए। कई बार आजकल आपने सोशल मीडिया पर ऐसे वीडियोस देखे हैं जहां पर अचानक से कोई व्यक्ति है, कोई बच्चा है जिसकी सांस रुक जाती है, कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको हार्ट अटैक आ जाता है, ऐसा बहुत कुछ पब्लिक प्लेस पर अचानक होता है। तो उनमें से अगर कोई डॉक्टर है या कोई जानकार व्यक्ति है, उसे पता है कि अगर हार्ट अटैक सर्वाइव कर रहा है कोई व्यक्ति तो उसे जो है प्राथमिक उपचार क्या देना चाहिए। अगर किसी को जैसे मान लीजिए स्ट्रोक आते हैं या फिर कोई बच्चा जिसकी सांस रुक जाती है तो किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये सब जो है बेसिकली फर्स्ट एड में सिखाया जाता है। तो फर्स्ट एड डे जो है मनाया जा गया इस साल कब, आप याद रखेंगे 10 सितंबर को, है ना, और हर साल सितंबर के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है। Which is an important fundamental skill. ये जो फर्स्ट एड है ये एक इंपॉर्टेंट फंडामेंटल स्किल है, अगर सबको आए तो पता नहीं कितनी जानें बच जाएं, आप खुद समझ सकते हैं। And to create awareness on a global level about how it can save precious lives, है ना। आप समझ सकते हैं कि कितनी जो है आ, कीमती जो है जीवनों को या जानों को बचाया जा सकता है अगर वैश्विक स्तर पर लोगों में जागरूकता आ जाए और लोग जो है प्राथमिक चिकित्सा का ये गुण जो है वो सीख सके। मेरे हिसाब से ये स्कूलों में कुछ सिखाया तो जाता है, लेकिन इसे मैंडेटरी भी किया जाना चाहिए कि विकट परिस्थितियों में क्या कदम उठाएं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। The day was introduced first by International Federation of Red Cross. आपसे पूछा जाएगा कि भैया सब ये जो डे है ये किसने इंट्रोड्यूस किया, कौन मनाता है, तो आप बताएंगे day was introduced first by International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies, है ना, IFRC, International Federation of Red Cross and Red Crescent Society, इसने जो है ये शुरू किया था, ये आप याद रखेंगे फर्स्ट एड डे।
अब बात कुछ बड़ी करते हैं। India's Agnikul secures first patent for 3D printed rocket engine. समझ रहे हो आप? आप समझ रहे हो बात को? पहली बात तो आप पेटेंट वर्ड का मतलब समझिए। अगर आप कोई इन्वेंशन करते हैं, अगर आप कोई खोज करते हैं और अगर उसका पेटेंट आपको मिल जाता है, ये एक अथॉरिटी है कि आपके अलावा इस वस्तु का उपयोग कॉमर्शियली पैसा कमाने के लिए कोई और नहीं कर सकता। तो सोचिए, भारत का जो है ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है अग्निकुल। क्या नाम है? अग्निकुल नाम की संस्था भारत में, जिसे 3D printed rocket engine जो है बनाने के लिए पेटेंट हासिल हो गया है। मतलब ये कि अग्निकुल नाम की संस्था के अलावा दुनिया में और कोई 3D printed rocket engine नहीं बना पाएगा। पेटेंट हमें हासिल हो गया। Agnikul Cosmos one of India's private space startup है। ये अग्निकुल जो है वो क्या है? ये इंडिया का, इंडिया प्राइवेट स्पेस स्टार्टअप है। ये स्टार्टअप एक नई कंपनी है, स्टार्टअप के रूप में शुरू हुई है, जो कि रॉकेट के इंजन्स बनाएगी। Has secured its first patent for the design and manufacturing. ध्यान रखिए, डिजाइन के लिए भी, इसकी डिजाइन का भी पेटेंट मिला है और मैन्युफैक्चरिंग पेटेंट भी मिला है। 3D printed rocket engines, 3D printed rocket engines की डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग के लिए पेटेंट हासिल हुआ है, जो बहुत बड़ी जीत है, है ना। तो आप याद रखेंगे, हाल ही में 3D printed rocket engines की मैन्युफैक्चरिंग और डिजाइन के लिए किस संस्था को पेटेंट मिला, आप बताएंगे अग्निकुल कॉस्मोस। संस्था का नाम क्या है? अग्निकुल कॉस्मोस। ओके, नाम बड़ा शानदार रखा है अग्निकुल, बड़ा सोच के रखा है नाम। अब बात करते हैं अपॉइंटमेंट्स की। अपॉइंटमेंट में भैया chief justice of Madras high court, the centre appoint justice Munishwar Nath Bhandari as chairman of appellate tribunal under the prevention of money laundering. Clear है? Appellate tribunal under the prevention of money laundering act, है ना। तो भैया prevention from money laundering act के तहत जो है ये चेयरमैन बनाए गए हैं कौन? मनीश्वर नाथ भंडारी। मनीश्वर नाथ भंडारी जो है, मतलब ये कि भैया जो मनी लॉन्ड्रिंग से संबंधित मामले होंगे, है ना, वो आप ध्यान रखें, उन मामलों की जो है अपीलीय न्यायाधिकरण है उसके चेयरमैन कौन बनाए गए हैं? मनीश्वर नाथ भंडारी। आप ध्यान रखें, है ना। अगर मैं आपको शुद्ध हिंदी में पढ़ाऊं, बात बताऊं, तो सीधा सीधा यह है कि मध्य मद्रास उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश ने केंद्र ने केंद्र ने न्यायमूर्ति मुनीश्वर नाथ भंडारी को धन शोधन निवारण अधिनियम, है ना, मतलब ये कि prevention from money laundering act जो है ये बेसिकली आप याद रखेंगे, आपसे कोई पूछेगा फुल फॉर्म क्या है तो prevention of money laundering act, है ना। अपीलेट ट्रिब्यूनल इसका बनाया गया है। मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब होता है जो लोग बेसिकली क्या करते हैं, जो लोग आ, काले पैसे को या काले धन को जो है सफेद में परिवर्तित करने की कोशिश करते हैं, जो लोग ब्लैक मनी को व्हाइट में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं, उसे जो है बेसिकली क्या कहा जाता है, मनी लॉन्ड्रिंग। और मनी लॉन्ड्रिंग के मामलों में शिकायत करने के लिए एक ट्रिब्यूनल बनाया गया है, उसे बोला जाता है prevention of money laundering act या पीएमएलए, ठीक है। और उसके चेयरमैन बनाए गए हैं, नाम है जस्टिस मुनीश्वर नाथ भंडारी। क्लियर है, याद रहेगा आपको, जस्टिस मुनीश्वर नाथ भंडारी। ओके, अब बात करते हैं ज्वाइंट एक्सरसाइज गगन, है ना भैया। ये गगन स्ट्राइक जो है वो क्या है वो मैं आपको बता रहा हूं। गगन स्ट्राइक क्या है? Indian Army's Kharga Corps and the Indian Air Force have conducted a joint exercise Gagan Strike in Punjab. मतलब ये कि भैया इंडियन आर्मी ने, है ना, और इंडियन आर्मी का भी कौन सा, खरगा कॉप्स, है ना, खरबा खरगा कॉप्स जो सैनिक हैं वो, और Indian Air Force, Indian Air Force और इंडियन आर्मी ने मिलके गगन स्ट्राइक नाम की वॉर प्रैक्टिस की, युद्ध अभ्यास किया, है ना। और ये जो संयुक्त अभ्यास है वो कहां किया गया, पंजाब में किया गया, ये आप याद रखेंगे। Is that clear? Okay, next, books and authors पे बात आ रही है और भाई साहब नवतेज सरन जी की बात हो रही है। ये है नवतेज सरन और क्रिम्सन स्प्रिंग जो है, क्रिम्सन स्प्रिंग इनकी एक बुक है नवतेज सरन जी की। तो Navtej Sarna latest book Crimson Spring long listed for the JCB prize for literature. JCB prize for literature के लिए नामित हुई है, लिस्टेड हुई है, है ना। बुक का नाम क्या है? क्रिम्सन स्प्रिंग, और ये लिखी किसने है? नवतेज सरना ने, या नवतेज सरन ने लिखी है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे, है ना। अच्छा, ये जो बुक है ये बेसिकली जलियांवाला बाग के जो है वो इंसिडेंट पर लिखी गई है, है ना। जो जलियांवाला बाग इंसिडेंट हुआ था 13 अप्रैल 1919, आपको पता है जनरल डायर ने जलियांवाला बाग में हजारों भारतीयों पर गोलियां चलवाई थी और उसी इंसिडेंट पर जो है ये बेसिकली बुक लिखी गई है, है ना। वहीं से जो है ये बुक शुरू होती है। चलिए आगे बात करते हैं, याद रहेगा आपको, है ना। क्रिम्सन स्प्रिंग जो है किसने लिखी है? नवतेज सरना ने। और ये किस पर है बेस्ड? ये जलियांवाला बाग इंसिडेंट से जो है इसकी कहानी शुरू होती है इस बुक की। ओके, हाँ, India and Japan two plus two ministerial dialogue. भाई साहब ये मंगोलिया से पहुंचे जापान, है ना। मंगोलिया में इनको एक घोड़ा भी गिफ्ट में मिला, आपने फोटो देखी होगी, घोड़े का नाम इन्हें रखा है तेजस, है ना। ये है राजनाथ सिंह, हमारे रक्षा मंत्री, पहुंचे थे मंगोलिया। ये पहले रक्षा मंत्री हैं जो मंगोलिया पहुंचे और जहां पर उनका स्वागत एक घोड़े से किया गया और घोड़ा जो उन्हें मिला उसका नाम क्या रखा गया, तेजस। ये प्यार है, है ना। दुनिया भर में मंगोलियाई जो घोड़े होते हैं रेस के लिए बहुत फेमस है, है ना, रेस हॉर्स बोला जाता है। तो रेस में दौड़ने वाले ये घोड़े जो है मंगोलिया के, ये बहुत फेमस हैं। बताते हैं कि मंगोलिया के लोग जो हैं, जो पुराने मंगोलिया के लोग हैं, वो तीर कमान चलाने में बड़े एक्सपर्ट होते थे, है ना, और निशाना जो है बहुत अच्छा लगाते थे। और खान जो कहते हैं ना कि जितने भी हैं वो आ, समुदाय के लोग एक समय जब आए थे तो कहीं ना कहीं इनका ओरिजिन जो है वो मंगोलिया में ही बताया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों दस यहां पर बात करते हैं the second India Japan two plus two foreign and defence ministerial meeting. India Japan two plus two foreign and defence ministerial meeting. देखो हमारे फॉरेन मिनिस्टर भी शामिल है, ऑब्वियसली ब्लू के चक्कर में मैंने इनको नजरअंदाज कर दिया, पर इन्हें कोई कैसे भूल सकता है। एस जयशंकर साहब हैं, ये हमारे विदेश मंत्री हैं, क्लियर है। और ये जो है वो है कौन, राजनाथ सिंह, और ये है हमारे रक्षा मंत्री। ये दोनों पहुंचे जापान और यहां पर जापान के काउंटर पार्ट्स के साथ इन्होंने क्या की, मीटिंग की। Is that clear? अच्छा भाई साहब, meeting was held in Tokyo. आपसे पूछा जाए मीटिंग कहां पर हुई, तो टोक्यो में हुई सितंबर में, 8 सितंबर 2022, and was attended by the Indian minister of defence Shri Rajnath Singh, the Indian minister of external affairs and Jaishankar Prasad जो है यहां पर Japanese minister of foreign affairs mister Hayashi, है ना, योशिमासा, है ना, इनका नाम जो है फॉरेन मिनिस्टर है जो वो, उनका नाम क्या है, हयाशी। और जापान के मिनिस्टर ऑफ डिफेंस जो है उनका नाम है हमादा, है ना, याशुकाजू। क्या बात है, मिस्टर याशुकाजू और मिस्टर हयाशी, ये है विदेश मंत्री और ये है रक्षा मंत्री, आप याद रखेंगे जापान के। और इनको मिलकर जो है टू प्लस टू फॉरेन और डिफेंस, मतलब ये कि विदेश जो है नीति पर चर्चा हुई, है ना, एक दूसरे से संबंध, विदेशी जो हम संबंध एक दूसरे से बना रहे हैं, या प्लस जो भी हमारे जो है वो रिलेशंस या ये कह लें कि व्यापार से संबंधित हो, डिफेंस से संबंधित हो, एजुकेशन से संबंधित हो, टेक्नोलॉजी से संबंधित, उस पर बात कर रहे हैं। तो इसमें रक्षा और विदेश विभाग दोनों ने मिलकर जो है जापान और इंडिया ने टोक्यो में इस बार मीटिंग की है, आप याद रखेंगे। विश्व डेयरी दिवस सम्मेलन जो है वो कब आयोजित किया, मैं आपको बताता हूं, है ना। तो देखिए विश्व डेयरी सम्मेलन जो है वो कहां आयोजित किया गया, नोएडा में इकट्ठे हुए भैया प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के, और आयोजित हुई, शुरू हुई, उद्घाटन हुआ वर्ल्ड डेयरी समिट 2022, विश्व डेयरी समिट या शिखर सम्मेलन 2022। आपसे सबसे पहले पूछा जाए कि भैया विश्व डेयरी सम्मेलन इस बार कहां आयोजित हुआ, तो आप बता देंगे भैया कि नोएडा में आयोजित किया गया। पहली बात तो आपको यह याद रखनी है कि नोएडा में आयोजित किया गया, क्लियर है। अच्छा, अब दूसरी चीज ये कि भैया Prime Minister Narendra Modi inaugurated the International Dairy Federation World Dairy Summit, है ना, International Dairy Federation World Dairy Summit 2002 at India Expo Centre. कहां पर? India Expo Centre. अब ये India Expo Centre and Mart in Greater Noida, ये आप याद रखेंगे। किसने उद्घाटन किया? प्रधानमंत्री मोदी ने किया। क्लियर है? ओके, अब बात करते हैं आगे, इसके बारे में काफी कुछ डिस्कशन को है भैया। Prime Minister Modi also visited the local exhibition at the rally. The Prime Minister said the dairy sector potential would not only boost the rural economy, मतलब ये कि डेयरी के सेक्टर का जो क्षमता है ना, पोटेंशियल जो है वो सिर्फ भारत की अर्थव्यवस्था को ही नहीं बढ़ाएगा, but would also be an important source of livelihood for millions of people around the world. मतलब ये कि भैया डेयरी सेक्टर जो भारत का है या जो भारत के डेयरी सेक्टर की जो क्षमताएं हैं, ये केवल भारत की ही अर्थव्यवस्था को आगे नहीं बढ़ा रही है, ये बेसिकली दुनिया भर के लोगों के लाइफस्टाइल में एक बदलाव लाएंगी और एक जो है ये कह सकते हैं कि बहुत बड़ा आजीविका का स्रोत जो है दुनिया भर में ये बनेगा डेयरी सेक्टर। क्लियर है? जिसने भारत की दिशा और दशा तो बदली ही है, है ना। भारत आज व्हाइट रिवॉल्यूशन मतलब कि भैया दुग्ध क्रांति में कितना आगे है, ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। अच्छा, अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात की जाए, वर्ल्ड डेयरी समिट के की पॉइंट्स की बात, the Indian dairy industry is unique in that it is based on a cooperative model. Simple सी बात है कि ये जो है सबसे पहली बात तो सहकारी मॉडल पर बेस्ड है, मतलब भारत में जितनी भी मिल्क सोसाइटी है वो जो है बेसिकली कोऑपरेटिव सोसाइटी है, सहकारी समिति, और इस मॉडल की वजह से इसकी ताकत और इसकी खूबसूरती और बढ़ जाती है, which empowers small and marginal या मार्जिनलाइज्ड डेयरी फार्मर्स, जो कि ताकत देता है किसको? Small and marginalised dairy farmers, है ना, छोटे जो है डेयरी फार्मर्स, है ना, और जो मार्जिन वाले जो है, जो यहां से लेके मिल्क और वहां पहुंचाते हैं, उन सबको जो है बहुत हिम्मत देता है। और स्पेशली विमेन्स, है ना, महिलाएं जो है, देखो सिंपल सी बात है, पुरुष जो है वो घर से बाहर काम करने के लिए निकलते हैं, लेकिन महिलाओं के लिए आजीविका का एक साधन होता है और वो भी घर की अर्थव्यवस्था में हाथ बटाती हैं गांव में, खासकर जब घर में जो है डेयरी बिजनेस हो, पशुपालन होता है, गाय भैंस पाली जाती हैं, तो उस केस में महिलाओं को बहुत हिम्मत जो है मिलती है इसकी वजह से।
तो अच्छी बात कही प्रधानमंत्री जी ने। The government has taken some steps to improve the dairy industry and as a result milk production has increased by more than 44% in last 8 years. आपको पता है कि कुछ स्टेप्स जो है वो लिए गए, कुछ कदम उठाए गए डेयरी जो है उद्योग के सुधार के लिए, और इसके परिणाम स्वरूप पिछले आठ वर्षों में, पिछले आठ वर्षों में कितना बढ़ गया है? 44% बढ़ गया है मिल्क प्रोडक्शन। तो ये मतलब ये ना इतना भी आसानी, एक तो मैं आपको बता दूं इसका सबसे बड़ा रीजन कहीं ना कहीं, मतलब ये मेरे दिमाग में आया जैसी मैंने ये खबर पढ़ी कि भाई आपने एक योजना सुनी होगी, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। कहीं ना कहीं उज्ज्वला योजना को मैं यहां कैसे कनेक्ट कर रहा हूं, उसमें तो गैस सिलेंडर बांटे गए हैं। तो भैया देखो सिंपल सी बात है, गांव में करोड़ों घरों में अब लकड़ी के चूल्हे की जगह या लकड़ी जलाए जाने वाले चूल्हों की जगह अब गैस चूल्हे, एलपीजी के गैस चूल्हे जो है वो जल रहे हैं गैस सिलेंडर से। तो कहीं ना कहीं महिलाओं को जो दिन भर चार से पांच घंटा चूल्हे पर लकड़ी जलाते हुए धुएं के बीच बिताना पड़ता है, कहीं ना कहीं उसके बाद अब उज्ज्वला योजना आने से जिंदगी आसान हो गई है। वही काम जिनमें चार पांच घंटे लगा करते थे, आजकल दो घंटे ढाई घंटे में हो जाता है। बाकी का जो समय है महिलाएं कहीं ना कहीं अपने जीवन स्तर को सुधारने के लिए उपयोग तो कर ही सकती हैं। तो मुझे जो है वो योजना बड़ी प्रभावित करती है और कहीं ना कहीं इसमें उसका भी योगदान है, ये पक्की बात है। 44% जो है वो मिल्क प्रोडक्शन इंडिया का पिछले आठ सालों में बढ़ गया। The success story of India's dairy industry which accounts for approximate 23% of world milk, मतलब ये कि दुनिया के मिल्क प्रोडक्शन का हमारा देश कितना प्रतिशत है? तेईस प्रतिशत उत्पादन करता है। दोस्तों ये डेटा एग्जाम्स के लिए याद कर लीजिए कि दुनिया भर के मिल्क प्रोडक्शन का 23% मिल्क प्रोडक्शन अकेला इंडिया करता है। ठीक है, उसके बाद बात करें प्रोड्यूसर्स अप्रोक्सीमेटली टू वन टेन, मत, टू वन जीरो मतलब कि 210 मिलियन टन एनुअली, 210 मिलियन टन जो है दूध हर साल प्रोड्यूस करता है Bharat, which empowers 8 million daily farmer, dairy farmers. मतलब ये कि भैया हमारे यहाँ डेयरी फार्मर्स कितने हैं? 80 लाख, 80 लाख डेयरी फार्मर्स हैं भारत में, जिनको हिम्मत मिलती है क्योंकि भारत के ये डेयरी फार्मर्स अब जो है वो 210 मिलियन टन दूध जो है हर साल उत्पादन कर रहे हैं, है ना। और ये कहीं ना कहीं बेसिकली आगे बढ़ाएगा किसको, ये जो है सशक्त बनाएगा किसको, ये इंटरनेशनल डेयरी फेडरेशन को भी या वर्ल्ड डेयरी जो है फेडरेशन को भी ये सशक्त बनाएगा, कहीं ना कहीं ये तय बात है। और ये वर्ल्ड डेयरी समिट में ये बात उभर के आएगी, ये जो मतलब ये समिट हुई इसमें ये जनता जरूर देखेगी कि भारत ने इतना बड़ा कंट्रीब्यूशन जो है वो डेयरी फील्ड में किया है। The four day International Dairy Federation World Dairy Summit 2022 will be held from September 12 टू 16, मतलब ये कि अभी अभी हुई है ये। अबाउट 15, आज जैसे हमारा 17 सितंबर है, मतलब ये कल जो है वो कंप्लीट हुई है। About 1500 participants from 50 countries are expected to attend IDF। मतलब ये कि लगभग जो अनुमान था पचास हजार, जो 50 देशों से जो है लगभग 1500 पार्टिसिपेंट्स के आने का था। क्लियर है, 50 देशों से जो है प्रधानमंत्री ऑफिस ने ऐसे बताया कि 50 देशों से लगभग 1500 पार्टिसिपेंट्स इसमें आ रहे हैं। चार दिवसीय जो है ये सम्मेलन था। आपको बता दें the last summit in India was held in 1974। इससे पहले वर्ल्ड डेयरी फेडरेशन की जो इंटरनेशनल समिट थी, वर्ल्ड डेयरी समिट जो थी इंटरनेशनल डेयरी फेडरेशन की, वो 1974 में हुई थी। क्लियर है। और अब कब हो रही है? 2022 में। मतलब ये कि सीधा सीधा थोड़ा सा और रुकते तो 50 साल ही पूरे हो जाते। क्लियर है। तो काफी समय के बाद ये समिट हमारे यहां हुई है। दुनिया भर का 23% मिल्क प्रोडक्शन अकेला इंडिया कर रहा है। अगला जो है खबर है वो एचपीसीएल से है। HPCL collaborates with Indian Army for CSR project. HPCL ने सीएसआर परियोजनाओं के लिए इंडियन आर्मी के साथ कोलैबोरेट किया है, है ना। अब सीएसआर बोले तो corporate social responsibility. Corporate social मतलब हर कंपनी की एक ड्यूटी होती है कि भैया वो समाज के लिए भी कुछ करे, उसे बोलते हैं सीएसआर, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, मतलब इनकी सामाजिक जिम्मेदारी। तो भैया एचपीसीएल ने अपनी सामाजिक जिम्मेदारी निभाने के लिए किसके साथ हाथ मिलाया है? तो इंडियन आर्मी के साथ हाथ मिलाया हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने। HPCL and Indian Army have collaborated for implementing CSR project to coach and mentor, to coach and mentor less privileged girl students in Kargil. मतलब ये कि वो लड़कियां जिन्हें कारगिल में सुविधाएं नहीं मिलती हैं, है ना, और पढ़ाई लिखाई और अपने सपने पूरे करने के लिए उतने संसाधन और पैसा उनके पास नहीं है, अंडर प्रिविलेज्ड है वो, उनकी मदद करने के लिए इंडियन आर्मी और एचपीसीएल जो है वो आगे आया है। कारगिल में जो कन्याएं हैं, बालिकाएं हैं, जो सुविधा से वंचित हैं। The project is known as Kargil Ignite Minds. और ये जो कारगिल इग्नाइट माइंड्स है, ये योजना है। अब एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा कि बताइए what is Kargil Ignite Minds, तो आप बोलेंगे एचपीसीएल और इंडियन आर्मी के कोलैबोरेशन से शुरू की गई एक इनिशिएटिव और पहल है जिसका नाम है कारगिल इग्नाइट माइंड्स, जिसमें कारगिल की सुविधाओं से वंचित लड़कियों को जो है ट्रेनिंग और मेंटरशिप जो है वो दी जाएगी। क्लियर है।
अब इसके लिए भैया सिंपल सी बात है, क्या होगा तो इस रूप में जाना जाता है। और इस परियोजना का उद्देश्य 50 छात्राओं को विभिन्न राष्ट्रीय स्तर की इंजीनियरिंग और मेडिकल प्रवेश परीक्षाओं में जो है के लिए तैयार करना है। मतलब ये कि भैया नीट और जो है इंजीनियरिंग आईआईटीज वगैरह के लिए जो है इन बच्चियों को प्रिपेयर कराया जाएगा। और ये स्कॉलरशिप और ये जो बेसिकली प्रोग्राम है वो कौन किसने लॉन्च किया, एचपीसीएल ने और इंडियन आर्मी ने। तो great initiative taken by the Indian Army and HPCL. PM inaugurate centre state science conclave in Ahmedabad. प्रधानमंत्री ने अहमदाबाद में केंद्र राज्य विज्ञान सम्मेलन का उद्घाटन किया, है ना। केंद्रों और राज्यों का मिलकर एक विज्ञान सम्मेलन जो है होना था और वो जो उद्घाटन है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। Prime Minister Narendra Modi addressed the event via video conference. Video conference के जरिए जो है इन्होंने जो है इसको एड्रेस किया। हाईलाइटेड द इंपॉर्टेंस ऑफ सबका प्रयास। सबका प्रयास जो है इसका इंपॉर्टेंस इन्होंने समझाया in the centre state science conclave, है ना। उनको बताया, संबोधित किया कि भैया ये जो केंद्र राज्य साइंस कॉन्क्लेव है इसमें महत्वपूर्ण क्या है, तो महत्वपूर्ण है सबका प्रयास। सब लोग प्रयास करेंगे तो डेफिनेटली हम लोग विकास के रास्ते पर बहुत आगे जा सकते हैं, ऐसा जो है प्रधानमंत्री ने कहा। There has been a substantial increase in investment, there has been substantial Uh, there has been a substantial increase in investment in the field of science and technology. विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में निवेश में उल्लेखनीय वृद्धि हुई। India has risen to 46th rank in the global innovation index. मतलब ये कि यहां पर अगर ये जो साइंस कॉन्क्लेव हुई सेंटर और स्टेट की अहमदाबाद में, वहां पर इस बात पर भी प्रकाश डाला गया प्रधानमंत्री जी के द्वारा कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में हम जो हैं वो 46th रैंक पर आए हैं, जो पहले काफी सुधर गई है। पहले हम 80 के पार ही हुआ करते थे, इक्यासी, बयासी, तिरासी ऐसा हुआ करते थे। अब ग्लोबल, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में हम कौन से नंबर पर हो गए? 46th पे हो गए। Is that clear? चलिए आगे बढ़ते हैं। मैक्स वेस्टपन ने इटालियन ग्रैंड प्रिक्स जीत ली है। ये भाई साहब तो इटालियन ग्रैंड प्रिक्स नहीं जीत रहे हैं, फार्मूला वन रेस नहीं जीत रहे हैं, इस साल तो ये दिल जीत रहे हैं भाई साहब, रेस पे रेस जीते जा रहे हैं, है ना। तो भैया इस बार की जो 70% रेसेस हैं वो मैक्स वेस्टपन ने जीती हैं। नीदरलैंड के रहने वाले हैं भाई साहब मैक्स वेस्टपन, और जैसा कि देख रहे हैं आप रेडबुल के ड्राइवर हैं। किसके हैं? रेडबुल के। आपसे पूछा जाए कि किसके ड्राइवर हैं तो रेडबुल के ड्राइवर हैं, और 70% इस साल की रेसेस इन्होंने जीती हैं। Max Verstappen won Formula One Italian Grand Prix का टाइटल या ताज भी जो है वो अब मैक्स वेस्टपन को मिल गया है, आप याद रखेंगे। रेडबुल के ड्राइवर हैं, नीदरलैंड के रहने वाले हैं।
AIIA launches Ayurveda Day 2022 program. मतलब ये कि भैया All India Institute of Ayurveda, सबसे पहले तो आईया बोले तो AIIA, All India Institute of Ayurveda under the Ministry of Ayush has launched Ayurveda Day 2022 program. मतलब ये कि आयुर्वेद दिवस 2022 कार्यक्रम जो है वो शुरू किया गया आयुष मंत्रालय के तहत। आईया मतलब AIIA has been chosen as the nodal agency for driving the Ministry of Ayush mandate for Ayurveda Day this year. इस वर्ष आयुर्वेद दिवस के लिए आयुष मंत्रालय के जनादेश को चलाने के लिए AIIA को नोडल एजेंसी के रूप में चुना गया है। ठीक है, very good. Ayurveda Day curtain raiser for the या Ayurveda Day curtain raiser for the six week long program, 12 सितंबर से लेके 23 अक्टूबर तक। आपसे पूछा जाएगा कि भैया आयुर्वेदा डे जो है का जो कार्यक्रम है वो कब तक चलेगा, तो आप बोलोगे 6 सप्ताह तक चलेगा। और ये जो आयुर्वेद दिवस का जो कार्यक्रम है ये 12 सितंबर से 23 अक्टूबर तक जो है ये कार्यक्रम चलेगा, इससे पर्दा जो है उठेगा। अच्छा, Ministry of Ayush celebrates Ayurveda Day every year on Dhanvantari Jayanti and this year it will be celebrate on twenty third of October. 23 अक्टूबर को ये सेलिब्रेट की जाएगी, है ना। आप ध्यान रखें हर साल जो है आयुर्वेदा डे कब मनाया जाता है, तो धन्वंतरी जयंती पर मनाया जाता है, जो हमारे यहाँ आयुर्वेद के प्रणेता भी माने जाते हैं। क्लियर है। और धन्वंतरी जी की जयंती पर मनाया जाता है। तो इस साल ये धन्वंतरी जयंती कब पड़ रही है, तो इस साल पड़ रही है 23 अक्टूबर को। तो 23 अक्टूबर को मनाया जाएगा आयुर्वेद डे, और 12 सितंबर से 23 अक्टूबर तक आयुर्वेद के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए यह कार्यक्रम चलता रहेगा, जो कि चलाया जा रहा है AIIA के द्वारा, मतलब आयुर जो है आयुर्वेद जो है इंस्टीट्यूट के द्वारा। अगर आप बोले यहां पर तो All India Institute of Ayurveda मुझे कहना चाहिए, ये All India Institute of Ayurveda, ठीक है, okay. The theme for the celebration is हर दिन हर घर आयुर्वेदा। इस बार के सेलिब्रेशन की थीम क्या है? आयुर्वेद दिवस की 23 अक्टूबर को जन्म मनाया जाएगा, हर दिन हर घर आयुर्वेद, हर दिन हर घर आयुर्वेद, ये आप याद रखेंगे। All India Institute of Ayurveda ने ये शुरू किया। Sikkim to host Ranji Trophy matches for the first time.
पहली बार सिक्किम जो है वो रणजी ट्रॉफी के मैचेस का मेजबान बनेगा। सिक्किम पहली बार ऐसा करेगा। दिसंबर में जो है तीन रणजी मैच जो है वो आयोजित किए जाएंगे। राज्य तीन पूर्वोत्तर टीमों का स्वागत करेगा, मिजोरम की टीम, मणिपुर की टीम और अरुणाचल प्रदेश की टीम, है ना। रंगपो जगह जो है वो कहां पर है? सिक्किम में है। और रंगपो में जो है बेसिकली के पास खनन क्रिकेट मैदान है। कौन सा है? खनन। आपसे पूछा, अब भाई साहब एग्जाम में क्या क्वेश्चन आएगा ये बात तय हो गई। आपसे पूछा जाएगा कि बताइए ये जो माइनिंग क्रिकेट ग्राउंड है वो कौन सा है, तो आप बताएंगे कि भैया माइनिंग क्रिकेट ग्राउंड जो है वो कहां है? रंगपो में है। और रंगपो में जो माइनिंग क्रिकेट ग्राउंड है, खनन क्रिकेट ग्राउंड जो है, मैदान है, ये कहां है? सिक्किम में है। ये आप याद रखेंगे। और इस बार यहां पर तीन रणजी मैचेस आयोजित होंगे, है ना। देखिए बढ़िया फोटो है, क्या शानदार नजारा है सिक्किम का। क्लियर है? तो रणजी जो है मैचेस यहां पर बेसिकली खेले जाएंगे तीन, और कौन कौन सी टीम आएगी? मिजोरम, मणिपुर और अरुणाचल प्रदेश, आसपास की टीम, है ना। ठीक है, ओके। अगर आप ऐसा देखेंगे तो भैया देखो मैच कहां होना है? यहां सिक्किम में मैच यहां होना है। मिजोरम की टीम, मणिपुर की टीम और अरुणाचल प्रदेश की टीम, ये तीनों टीमें जो है वो कहां पहुंचेंगी? सिक्किम में पहुंचेंगी। और सिक्किम में कौन सी जगह पर पहुंचेंगी? रंगपो, ये आप याद रखेंगे। और रंगपो में कौन सा माइनिंग क्रिकेट ग्राउंड है? कौन सा ग्राउंड है? माइनिंग क्रिकेट ग्राउंड है, ये आपको याद रखना है। Okay, The BCCI decision to allow Sikkim to host three of the Ranji matches at home will act as a game changer in cricket promotion in Sikkim. मतलब ये कि सिक्किम में रणजी मैच कराने की परमिशन देने को लेकर ये जो सिक्किम में क्रिकेट के प्रमोशन या क्रिकेट के प्रचार के लिए गेम चेंजर फैसला ये साबित होगा। कहीं ना कहीं ये तस्वीर बदलेगा, प्रचार बहुत अच्छा होगा, है ना, वहां के युवाओं के बीच में जब बड़े लेवल पर क्रिकेट टूर्नामेंट रणजी का वहां पर होगा आयोजित। Along with Ranji Trophy matches Sikkim will also play two Cooch Behar Trophy, है ना, टू कूच बिहार ट्रॉफी, है ना, कूच बिहार ट्रॉफी के मैचेस भी होंगे दो, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा एंड थ्री सीके नायडू ट्रॉफी के मैच, सीके नायडू ट्रॉफी के मैच भी होंगे, वो कितने होंगे? तीन। तो कूच बिहार ट्रॉफी और सीके नायडू ट्रॉफी के मैच भी जो है वो आयोजित किए जाएंगे सिक्किम में, ये आप याद रखेंगे। कूच बिहार ट्रॉफी ये भी क्रिकेट से संबंधित है, है ना, और सीके नायडू ट्रॉफी ये भी क्रिकेट से संबंधित, और रणजी तो है ही क्रिकेट से संबंधित। तो इस तरह से क्वेश्चन भी जो है एग्जाम में आ जाता है, आप याद रखेंगे।
तो दोस्तों ये जो खबरें थी ये आप सुन रहे थे मैग्नेट ब्रेन्स के सौजन्य से। मैग्नेट ब्रेन्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन देता है और उसके लिए वो कोई भी फी चार्ज नहीं करता, कोई भी डिस्काउंट कूपन जैसा कोई झंझट नहीं है। इन सारे एग्जाम्स की प्रिपरेशन, चाहे किंडरगार्टन से लेके ट्वेल्थ तक का सीबीएसई का कोर्स हो या एंट्रेंस एग्जाम्स और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो, इन सब की प्रिपरेशन जो है वो हमारा जो मैग्नेट ब्रेन है वो फ्री ऑफ कॉस्ट कराता है। तो अगर आप मैग्नेट ब्रेन्स से फ्री एजुकेशन लेना चाहते हैं और रेगुलर बेसिस पर हमारे इन वीडियोस का फायदा उठाना चाहते हैं तो आपको करना बस इतना है कि आप magnet brains competition का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर बेसिस पर हमारे वीडियोस का आनंद लीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं कल अगले वीडियो में। आज के लिए फिलहाल इतना ही। जय हिंद।